दोस्तों, pancreas body का एक बहुत ही ज्यादा important organ है, जो पाचन और blood sugar control में बहुत ज्यादा important role अदा करता है। जब pancreas खराब होता है, तो यह कई तरह के शुरुवाती लक्षन पैदा कर सकता है। आज मैं आपको इनी शुरुवाती लक्षनों के बारे में बता रहा हूँ। सबस लक्षन करने के बाद पेट फूल सकता है, गैस बन सकती है और जलन महसूस हो सकती है। बड़ी मातरा में दस्त लग सकते हैं और यह जो दस्त हैं यह बहुत ही ज्यादा smell वाले होंगे। यानि इन में से बहुत ज्यादा दुरगंद आएगी। जो मल होता है उसका रंग हल परी महसूस हो सकती है, व्यक्ती को डाआपटीज हो सकती है, फैंक्रियास बलड शुकर को कंट्रोल करने में मदद करता है। जब पैंक्रियास खराब होता है तो फिर इससे डाआपटीज हो सकती है। गति जो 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 उन के साथ चुछ और लक्षन बता रहा हुँ जो पैं केट में सूजन होना, वजन कम होना, मासपेशियों में दर्द होना, जोडों में दर्द होना, चिड़ चिड़ा पन होना, और डिप्रेशन होना. यदि आपको इन में से साथ में कोई लक्षन दिखाई दिखाई देते हैं तो फिर डॉक्टर से सलाह मशवरा करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टन्ट हो जाता है पैंक्रियास की जितनी भी समस्याइं होती है उन समस्याँ का इलाज आप दवाएं खाकर या कोई सरजरी करवाकर या फिर सिर्फ जिवन शैली में बदलाव लाकर कर सकते हैं इड़ बेंड करता है कि पैंक्रियास में क्या समस्या हुई है यदि आप चाहते हैं कि आपको पैंक्रियास की कोई समस्या ना हो, आपका पैंक्रियास खराब ना हो, तो आप अपनी जीवन शैली में कुछ बदलाव कर सकते हैं, अगर आप यह बदलाव करते हैं, तो फिर पैंक्रियास खराब होने का जो जोखिम है, वो कम हो सकता है, जैस आपको धुम्रपान नहीं करना चाहिए, जो धुम्रपान होता है, यह पैंक्रियास की समस्यों के जोकिम को बढ़ाता है, और शराब का सेवन आपको सीमित करना चाहिए, ज्यादा शराब का सेवन पैंक्रियास की समस्यों के जोकिम को बढ़ाता है, तो यदि आपको इन में स कोई भी लेक्षन नजर आते हैं तो आप एक बार डॉक्टर से परामर्श कर सकते हैं Thank you so much